ओके तो लास्ट टाइम पे हम लोगों ने distance of a point from a line की बात करी थी, ठीक है? Distance between two parallel lines की बात करी थी डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन की बात करी थी। अगर एक लाइन एक लाइन के पैरेलल है तो उसकी जनरल इक्वेशन क्या होगी, ये हमने बात करी थी, ठीक है? इस पे बेसिस पे हम लोगों ने कुछ चीज़ें अभी तक डिस्कस करी थी। आज हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो हम एक इसमें जो हमने बात करी थी कि distance between two parallel lines ठीक है? उससे हम लोग आज एक क्या निकालेंगे? एरिया ऑफ़ ए parllelogram ठीक है? एरिया ऑफ़ अ parllelogram अगर हमारे पास ऐसे एक parllelogram दे रखा है, ठीक है? ये जो साइड है, इसकी इक्वेशन हमें क्या यार ओके। इस साइड की equation y is equal to m x plus c one है और इसकी equation y is equal to m x plus c two है, ठीक है? तो और ये वाली साइड जो है y equals to n x plus d one है और ये वाली साइड जो है y equals to n x plus d two है। अगर ऐसी हम लोगों को दो साइड्स दे रखी हैं तो ऑब्ज़र्व करिए कि अगर मैं यहाँ पे इस तरह से ये मैंने डायगोनल बनाया, ये यार अटक क्यों रहा है? हाँ। ये 90 है, ये 90 है। तो देख रहे हो, ये दो पैरेलल साइड्स के बीच डिस्टेंस P1 है, ये कितना है? P2 तो अगर ये क्या हो जाएगा? थीटा। अब जरा ऑब्ज़र्व करना कि अगर ये वाली साइड जो है वो A है, ये वाली साइड जो B है तो एरिया ऑफ़ parllelogram का फॉर्मूला क्या होता है? Area of parallelogram that is equals to A B sine theta ठीक है? लेकिन इस ट्राइंगल में ऑब्ज़र्व करो, कौन से ट्राइंगल में? ये वाले ट्राइंगल में। इस वाले ट्राइंगल में अगर हम क्या करते हैं कि हम बात करें कि what is P1 by A P1 by A is sine theta और ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा। ये साइड बी है तो ये साइड बी होगी। तो अगर मैं इस ट्राइंगल में बात करूँ तो क्या लिख सकता हूँ? P2 by B is also sine theta तो A की वैल्यू में P1 by sine theta और B की वैल्यू में P2 by sine theta ठीक है? तो इस कारण से एरिया जो हम लोग ए बी साइन थीटा लिख रहे थे, उसको हम लोग अब क्या लिख सकते हैं? P1 by sine theta P2 by sine theta into sine theta तो फॉर्मूले का एक जो नया डेफिनेशन हमारे पास आ जाता है that is P1 upon P2 upon sine theta ठीक है? अब इस एक्सप्रेशन से अगर हमारे पास चारों साइड्स इस फॉर्म में दे रखी हैं तो इस parllelogram का एरिया जल्दी निकल पाए। अभी आपको भारी भारी लग रहा होगा, सर क्या क्या काम कर रहे हो? लेकिन जो रिज़ल्ट आएगा वो आपको इतना सिंप्लीफाइड रिज़ल्ट देगा, क्योंकि अगर आपके पास चारों साइड्स हैं तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता कि आप चारों वर्टाइसेस निकालो या कम से कम तीन वर्टाइसेस निकालो, फिर एरिया निकाल के डबल करो। ठीक है? और जो कई बार क्या होता है लेंदी प्रोसेस हो जाता है। तो इस कारण से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे कि P1 P2 upon sine theta में अब हम लोग एक एक करके P1 P2 और साइन थीटा निकालते हैं, ठीक है? तो what is P1 P1 is the distance between this line and this line दोनों लाइन पैरेलल है। एक लाइन क्या है? एक लाइन की इक्वेशन जो आपको दे रखी है, एक लाइन है आपका n x minus y plus d one equal zero दूसरी लाइन है n x minus y plus d two equal zero तो कोई मुझे वॉइस पे बताएगा कि इस ये P1 की वैल्यू कितनी आनी चाहिए? Will anyone tell me whether what will the value of P1? कौन बताएगा जल्दी से बताओ भाई। P1 की वैल्यू क्या आएगी?
Sir, mod of d1 minus d2 uh, upon under root n square.
दो मिनट रुको, दो रुकना जरा। देखो ये वॉइस इतनी कम क्यों आ रही है?
हाँ बोलो कोई। क्योंकि वॉइस बहुत कम आ रही है, कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। कौन बोलेगा?
Sir, uh, mod of d1 minus d2 upon under root n square plus 1.
Very good. D one minus D two upon under root of one plus N square, ठीक है, ये P1 आ जाएगा। फिर इसके बाद P2 की बात करते हैं, ठीक है। तो P2 जो होगा वो क्या होगा? P2 जो है वो इन दोनों लाइंस के बीच का डिस्टेंस है, तो similarly that will be C1 minus C2। वो डिस्टेंस है किसके बीच में? N x minus y plus C one equal zero और m x minus y plus C two equal zero. तो इनके बीच का डिस्टेंस जो आएगा वो under root of one plus M square आएगा, ठीक है। ये P1 है, ये P2 है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कि हम लोग क्या क्या, क्या करेंगे, P1 आ गया, P2 आ गया। अब बात करनी है साइन थीटा। अब साइन थीटा के लिए देखो हमारे पास tan theta, tan theta is the angle between, theta is the angle between the two lines with slope n and slope m। तो tan theta की वैल्यू क्या होगी? Mod of m minus n upon one plus m n, क्योंकि इसका स्लोप n था, इसका स्लोप m था। अब tan theta हमें पता है तो हमें क्या निकालना है? Sine theta. Sine theta निकालने के लिए देखो क्या है, परपेंडिकुलर पता है, बेस पता है, क्या निकालना है? हाइपोटेन्यूज। तो हम लोग हाइपोटेन्यूज का जो, जो कैलकुलेशन है वो हम सेपरेटली करते हैं, ठीक है। साइन थीटा की अगर हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो वो मैं हम लोग देखो क्या हो जाएगा। हाँ, ये राइट एंगल ट्रायंगल में अगर हम लोग बात करें तो ये साइड m minus N है, ये side one plus m n है, तो ये साइड क्या हो जाएगी? This side will be equals to under root of m minus n का होल स्क्वायर, मतलब m square plus n square minus two m n, फिर प्लस इसका स्क्वायर, तो one plus m square n square plus two m n, ये दोनों कैंसिल हो गए। अब देखो जो बचा उसको मैं क्या लिख रहा हूं, m square plus one plus n square plus m square n square. आप देखो यहाँ पे फैक्टराइज होके मैं इसको one plus m square into one plus n square बोल सकता हूं। तो ये वाली साइड जो है वो under root of one plus m square one plus n square ये आ रही है। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी? Mod of m minus n, theta ये एंगल है, तो m minus n upon under root of one plus m square under root of one plus n square, ठीक है।
ठीक है? बात समझ में सबको ये?
Yes sir.
चलो। भाई बाकी बच्चे हित, हिताली नंदनी आप लोगों को ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। कहीं भी कुछ भी डाउट हो किसी तरीके का।
यस सर क्लियर है।
ओके समर्थ बाबू सौम्या चलिए। देखिए सारी बात है आप लोगों को अपने डाउट्स क्लियर करने कहीं भी कुछ समझ में नहीं आया तो बेझिझक पूछो मैं बताऊँगा ठीक है? नहीं तो ऐसे तो मैं तुम्हें यूट्यूब पे अपने यूट्यूब चैनल पे तुम्हें वीडियो दे देता हूँ वीडियो देख लोगे ठीक है? लेकिन वीडियो देख यहाँ पे बात क्या कि हमें तुरंत जो डाउट आए हम तुरंत हाथों हाथ पूछ सकते हैं। तो जो ये अब हमारा यहाँ से साइन थीटा भी आ गया। साइन थीटा आ गया तो देखो हमारा एरिया का जो फॉर्मूला था वो एरिया का फॉर्मूला क्या था? P one P two upon sine theta. तो ये क्या हो जाएगा? Mod of D one minus D two upon under root of one plus n square. Mod of C one minus C two under root of one plus m square. और नीचे क्या हो गया? Mod of sine theta is m minus n upon under root of one plus m square under root of one plus n square. तो ये दोनों यहाँ से कैंसिल हो गए। You are left with D one minus D two mod of C one minus C two upon mod of m minus n. ठीक है? अब ये हमारा फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है। ठीक है? बहुत ही आसान है याद रखने में। Difference of the constant of two parallel line, difference of the constant of the other two parallel line upon difference of the slopes. ठीक है? मतलब अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि मैंने आपको parllelogram दिया इस तरह से, ये लाइन की इक्वेशन जो है y is equal to two x plus three है, इस लाइन की equation y is equal to two x minus one है, या ये line y equals to minus three x plus one है, या ये लाइन जो है y equals to minus three x plus minus minus one है। ठीक है, ये इक्वेशन है। तो बताओ एरिया क्या होगा? सबसे पहले ज़रूरत क्या है? सारी लाइन कौन से फॉर्म में होनी चाहिए? Y is equal to m x plus c के फॉर्म में। ठीक है, बात समझ में सबको यहाँ तक?
Yes sir.
Okay, तो यहाँ पे जब इस फॉर्म में चारों को चेंज कर दो, देखो फॉर्मूला कांस्टेंट टर्म का difference three minus of minus one का मॉड, दूसरे में difference one minus of minus one का मॉड अपॉन स्लोप, ये स्लोप टू था, माइनस ऑफ माइनस थ्री का मॉड।
ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा? Four into two upon five तो आंसर हो गया एट बाय फाइव तो area of the parallelogram is eight by five समझ में आया?
हाँ सर।
एरिया ऑफ़ parllelogram का ये आपका एक नया फॉर्मूला आ जाता है। ठीक है? इसमें सब लोगों को अगर समझ में आ गया तो everyone just inform me by raising the hand hand raise करना सबको आता है?
Yes sir.
हाँ। Just raise the hand and tell me that you understood everyone सब लोग अपना अपना हैंड रेज करके मुझे बस बता दें कि आप सबको समझ में आ गया है। सौम्या, समर्थ, आपकी तरफ़ से कोई रेस्पॉन्स नहीं आ रहा है। ओके ठीक है। चलिए तो एक तो ये बात हो गई, ठीक है? तो कैसे यूज़ होगा ये आपको ये वाला पार्ट क्लियर हो गया? Now okay hand down कर हैंड डाउन कर लीजिए उसमें। अगला जो आता है equation of a line perpendicular to ax plus by plus c equals to zero ठीक है? तो देखो, अगर कोई लाइन इसके परपेंडिकुलर होगी तो क्या होगा? कोई लाइन इसके परपेंडिकुलर का स्लोप क्या है? What is the slope of this line slope is minus a by b अगर कोई लाइन इसके परपेंडिकुलर है तो माइनस ए बाई बी का का प्रोडक्ट उसके स्लोप के साथ माइनस वन आएगा।
Minus A by B.
इससे m की वैल्यू b bye ए आ जाती है।
B by A. Yes.
तो अगर मैं लाइन की इक्वेशन लिखूँगा तो y is equal to b by a x plus constant ये आपका इंटरसेप्ट हो गया, c वहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ तो मैं c1 लिखता हूँ, ठीक है? तो जरा देखो ये क्या हो जाएगा, this will be equal to a y is equal to b x plus c one a, ठीक है? जिसको मैं b x minus a y plus c one a लिख सकता हूँ। तो ये लाइन इस लाइन के हमेशा क्या है? परपेंडिकुलर। लेकिन ये कोई कांस्टेंट होगा जो हमें नहीं पता क्या है, ठीक है? तो इस कारण से हम क्या करेंगे, अगर हमें इस लाइन के परपेंडिकुलर कोई लाइन एज्यूम करनी है तो b x minus a y plus lambda equals to zero is a line perpendicular to a x plus b y plus c equals to zero. A x plus b y plus c equal zero से ठीक है a x plus b y plus c equal zero के परपेंडिकुलर लाइन जो होगी, उसकी इक्वेशन ये आ जाएगी। जैसे याद है ना पैरेलल लाइन की बात होती थी तो पैरेलल लाइन में क्या होता था? A x plus b y plus lambda equal to zero होता था। Is a line parallel to a x plus b y plus c
Yes sir.
तो ये परपेंडिकुलर यहाँ पे ध्यान रखने की चीज़ क्या है कि x और y, x और y के कोफिशिएंट इंटरचेंज हो गए हैं और बीच में प्लस की जगह क्या आ गया है? माइनस। ये डिफरेंस करने से हो जाता है, ठीक है? जैसे अगर मैं छोटा सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ कि find a line perpendicular to 2x plus y minus one equal zero through five comma two. Five comma two से पास करने वाली इसकी परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है? तो क्या करेंगे हम लोग? ये हम लोग करेंगे कि x और y के कोफिशिएंट को इंटरचेंज कर दो तो ये हो जाएगा x, ये हो जाएगा 2y, बीच के प्लस को कर, बीच का जो भी साइन है उसे उल्टा दो, ठीक है? तो माइनस हो जाएगा, प्लस लैम्डा इक्वल ज़ीरो। ये लाइन हमेशा इसके परपेंडिकुलर है। अब ये पास कर रहा है फाइव कॉमा टू से, तो five minus two into two plus lambda equal zero, तो लैम्डा की value minus one and the required line will be x minus two y minus one equals to zero. ये कैसी लाइन की इक्वेशन हो गई जो क्या होगी, जो इस लाइन के परपेंडिकुलर होगी और फाइव कॉमा टू से पास करेगी, ठीक है। जैसे तुमसे बोलूं कि find equation of a line perpendicular to three x minus four y plus two equals to zero at a distance two from one comma two, जिसका वन कॉमा टू से डिस्टेंस टू होना चाहिए। बताओ क्या आएगा। जो लोग अपना वीडियो ऑन कर सकते हैं वीडियो ऑन कर दें।
बाकी लोग जैसे दिखते रहे। दूसरा ऑप्शन मिला नहीं मतलब मैं इंसानों को ही पढ़ा रहा हूँ ये ये थोड़ा एहसास होना चाहिए ना। Good thank you Hitali. Thank you Nandini thank you Ishani. Okay समझ में आ रहा है बेटा सबको?
Yes sir.
नहीं, किसी को बोलने बोलने में ऐसे हो तो ऐसे थम्स अप करके बता दो बस, है ना? तो at least I will see okay अब देखो, अगर मुझे इस लाइन के परपेंडिकुलर लाइन एज्यूम करनी है तो इस लाइन के परपेंडिकुलर लाइन क्या एज्यूम करेंगे? वो हो जाएगी एक्स और वाई के कोएफिशिएंट को इंटरचेंज कर दो तो कितना हो जाएगा? फोर एक्स ठीक है plus three y plus lambda equal zero इसका डिस्टेंस वन कॉमा टू से कितना है? टू तो वन कॉमा टू से इसका डिस्टेंस क्या होगा? Four plus six plus lambda upon five का मॉड ये होना चाहिए टू ठीक है? तो इस कारण से लैम्डा प्लस टेन का मॉड ये आपका प्लस ये आपका कितना आना चाहिए? टेन तो इससे लैम्डा प्लस टेन की वैल्यू प्लस माइनस टेन आ जाती है। ठीक है? तो इससे लैम्डा की एक वैल्यू ज़ीरो और लैम्डा की एक वैल्यू माइनस ट्वेंटी आ जाती है। तो therefore there will be two such possible lines ठीक है? दो पॉसिबल लाइंस हैं कौन कौन सी? एक लाइन होगी four x plus three y equals to zero और एक लाइन होगी four x plus three y minus twenty equals to zero. तो these are the two possible lines ठीक है? क्लियर ये वाला पार्ट? और साथ में नोट्स बनाते चलो बेटा, है ना?
Yes sir.
साथ में नोट्स ज़रूर बनाते चलो। अगर आप, आपको कभी भी किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में अगर अच्छे से फाइट करना है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने हाथ से बने हुए नोट्स आपको ध्यान हो। जब मैंने अपना एग्ज़ाम दिया था तब ध्यान रखिए कि जब मेरा, हम, अब ये आपके धीरेन्द्र सर भी आपको यही बोलेंगे कि आपको जब मैंने एग्ज़ाम दिया था तो हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ एक चीज़ जो बिल्कुल फ़ोटो की तरह याद थी that was our class notes जो हमने हाथ से बनाए थे। थैंक you बेटा।
ओके चलो ये चीज़ आ गई। आ, और क्या? हाँ ये सब चीज़ें हमारी आ चुकी हैं। अब इसके बाद कि हम लोग क्या बात कर सकते हैं? दो मिनट। हाँ हाँ किधर गया? होम। चलो। अब ये यहाँ तक तो हम लोगों ने बात कर ली कि डिस्टेंस क्या रहेगा, ये सब बात हो गई। अगला एक एक और फॉर्म आता है लाइन का, जिसे हम लोग बोलते हैं parametric form. ठीक है? ये फॉर्म जो है, वो अगर आप देखेंगे तो जेई के पॉइंट ऑफ़ व्यू से ये थोड़ा सा क्या हो जाता है कि इसके क्वेश्चन जो होते थे ना, वो बड़े होते थे, लेंदी होते थे। तो ऑब्जेक्टिव पैटर्न आने के बाद से क्या हुआ, इसके क्वेश्चन थोड़े से कम हो गए। लेकिन ये बड़े काम की चीज़ है मतलब इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं तो एडवांस वगैरह के हिसाब से अगर आपको इसको अच्छी खासी इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, ठीक है? इसके काफ़ी अच्छी यूसेज आते हैं और ध्यान दीजिएगा कि स्ट्रेट लाइन जो है, ठीक है ना, स्ट्रेट लाइन जो है वो जैसा जैसा आप स्ट्रेट लाइन में पढ़ेंगे, आप आगे चल के एक वेक्टर थ्री में थ्री चैप्टर पढ़ेंगे, तो जब थ्री चैप्टर पढ़ोगे तो उसमें आपका बिल्कुल फॉर्मुलेशन किसकी जैसे आएँगे, स्ट्रेट लाइन की तरह ही आएँगे। They will be like straight line, ठीक है। तो parametric form का मतलब क्या होता है? parametric form का मतलब ये रहता है कि नॉर्मली अगर मान लो कोई एक लाइन मैंने आपको दे दी, ठीक है ना, एक लाइन मैंने आपको दे दी, लेट से एग्जांपल की तरह ही लेता हूँ, मैं लाइन दे दी two x minus y plus one equals to zero, ये एक लाइन दे दी मैंने। अब इस लाइन पे अगर मुझे कोई पॉइंट पी अज्यूम करना है तो नॉर्मली मैं उसे अल्फा कॉमा बीटा रिप्रेजेंट करता हूँ, है ना।
Yes sir.
तो अगर मैं इसको इस तरह से अज्यूम करता हूँ तो कितने वेरिएबल अज्यूम करने पड़े? दो। जितना वेरिएबल ज्यादा होगा उतना ही क्या होगा, जितने वेरिएबल ज्यादा उतना हमारा काम बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस कारण से ये समझिए कि parametric form में हम करते क्या है कि दोनों वेरिएबल को किसी तीसरे वेरिएबल में लिख देते हैं। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल एक तरीका कैसा है कि सोचो यहाँ पे y जो है वो कितना है? टू एक्स प्लस वन तो मैं y, तो मैं y को जो बीटा होगा उसे टू अल्फ़ा प्लस वन लिख सकता हूँ। तो मतलब ये वाला पॉइंट जो होगा वो alpha comma two alpha plus one मान सकता हूँ। लेकिन ये यहाँ पे आसान था और क्योंकि डिनोमिनेटर में कुछ नहीं आ रहा तो हमें अच्छा लग रहा है। लेकिन हर जगह इतना आसान नहीं होगा ना। तो हमें एक जनरलाइज पैटर्न बनाना है। तो parametric form का मतलब होता है कि किसी कर्व पे लाई करने वाले पॉइंट्स को अज्यूम करना और उसमें एक्स वाई अज्यूम नहीं करेंगे, किसी एक ही पैरामीटर के टर्म्स में सब कुछ सब कुछ क्या करेंगे? रिप्रेजेंट कर देंगे। ठीक है? जस्ट मिनट ओके तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं? बेसिकली parametric form को हम लोग एक और ना कई बार नाम सुनेगा, आपको मिलेगा, उसे हम लोग बोलते हैं डिस्टेंस फॉर्म ठीक है? इसमें क्या होता है कि मान लीजिए एक लाइन है, ठीक है? वो लाइन एक्स एक्सिस से कितने एंगल पे इंक्लाइंड है? थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है। और वो एक फिक्स्ड लाइन से पास कर रही है एक्स वन वाई वन ठीक है? फिक्स लाइन से पास कर रही है एक्स वन वाई वन अब सोचो अगर कोई पॉइंट मैंने यहाँ पे लिया x comma y any point x comma y on this तो ये मैंने ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉप्स कर दिए। तो ये थीटा था तो ये वाला भी थीटा ही होगा। अच्छा अब लेट से ये जो डिस्टेंस है मॉड are है। अब मॉड are है तो हम यहाँ पे इसको क्या बोलेंगे? आर तो क्या होता है कि इस पॉइंट के एक साइड एक साइड की डिस्टेंस को हम लोग प्लस लेते हैं और एक साइड की डिस्टेंस को क्या लेते हैं? माइनस लेते हैं। मतलब इतने ही डिस्टेंस पे अगर मैं इस साइड पे पॉइंट लूँगा लेट से ये कोई पॉइंट पी था, ये पॉइंट मैंने ए लिया तो ये पॉइंट बी जो है, ठीक है तो वो उसके लिए यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये माइनस are हो जाएगा। मॉड ऑफ़ आर दोनों के लिए क्या है? सेम है, ठीक है? तो r represents the distance algebraic distance of the point from the fix point fix point से कितना डिस्टेंस होगा, ठीक है? ओके तो ये हमारा इस तरह से हुआ। तो अब जरा देखो ये आर था तो बताओ ये वाला डिस्टेंस क्या आ जाएगा? What this distance and what this distance will be simple physics में करा होगा ना आप लोगों ने?
ये क्या होगा?
Sir R cos
Are cos theta और ये क्या हो जाएगा? Are sine theta.
R sine theta.
लेकिन एक्चुअल में ये जो आर कॉस थीटा है वो क्या होगा? अगर मैं कोऑर्डिनेट के टर्म्स में बात करूँ तो ये क्या होगा? ये x minus x one होगा। याद करो स्लोप में करते थे ना ये हम लोग, ये हो जाएगा y minus y one. तो r r cos theta is nothing but it is x minus x one and r sine theta is nothing that is y minus y one. तो इस कारण से मैं x को x, अगर मैं कुछ p, मैंने जो point A x comma y माना था वो क्या हो जाएगा? Point A x comma y जो होगा that will be x one plus r cos theta y one plus r sine theta. This is called as parametric form. ये आपको अभी शुरू में बड़ा अजीब सा लगेगा, ऐसा कैसा गंदा फॉर्म है कि लाइन की इक्वेशन में बोले कि लाइन की इक्वेशन की ये रही लाइन की इक्वेशन कौन से फॉर्म में है? parametric form में। बोले सर ये कैसी इक्वेशन है, देख लो आप, देखो यहाँ पे x क्या है, x माइनस एक्स वन क्या आएगा, r cos theta, y minus y one क्या आएगा, r sine theta. दोनों को डिवाइड कर दो तो बताओ x या y minus y one upon x minus x one equals to tan theta बन गए कि नहीं बन गई लाइन की इक्वेशन? तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, लाइन की इक्वेशन बताने की बजाय हम उस पे लाई करने वाले किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स लिख देते हैं। ठीक है, बात समझ में आई सबको ये कि एनी पॉइंट, ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि any point on the line, ठीक है, किसी को इंग्लिश हिंदी वगैरह से ज्यादा दिक्कत हो तो प्लीज बताए, है ना, उसकी चिंता ना करे। तो any point on this, on this line, कोई भी लाइन जो दे रखी है जो एक्स वन वाई वन से पास कर रहा थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है, तो any point on line at an angle theta passing through a fixed line, fixed point x1 comma y1। अब देखो थीटा फिक्स है और ये फिक्स है तो लाइन तो फिक्स है, will be या can be, ठीक है, विल और can be taken as x1 plus r cos theta, y1 plus r sin theta, ठीक है, इस तरह से हम इसको ले सकते हैं, ठीक है। This is any point, कोई भी पॉइंट। अच्छा अब बताओ, अगर ये पॉइंट ए मूव करेगा, पी तो फिक्स है, अगर इस ए पॉइंट को मैं मूव करना शुरू करूँ तो ऐसी कौन सी चीज होगी जो चेंज करेगी?
ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट है, ठीक है ना? ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट में अगर मैं पॉइंट पी को, अगर ये ए पॉइंट को मैं मूव करूँगा तो क्या चीज़ मूव करनी चाहिए? What what thing will change x one y one r और थीटा तीन वेरिएबल है यहाँ पे। X one y one x one y one क्या था? फिक्स पॉइंट फिक्स पॉइंट है तो वो तो चेंज नहीं होने वाला, ठीक है? आपका cos theta cos theta was the inclination of the line तो लाइन का इंक्लिनेशन भी चेंज नहीं होने वाला। मतलब point change होगा तो कौन चेंज होने वाला है?
R
सिर्फ़ और सिर्फ़ आर मतलब हर पॉइंट की पहचान अब किससे हो गई?
हाँ।
हर पॉइंट की पहचान उसके आर से हो गई।
आर से।
मतलब हर पॉइंट के लिए एक अलग अलग आर आएगा। For every point you will get a unique r ठीक है? लेकिन बोलोगे सर are का मतलब क्या है? कि बेसिकली are जो होता है, उसको हम लोग बोलते हैं r is a parameter proportional to distance of the variable point from the fix point repeat कर रहा हूँ दोबारा। आर is a variable ठीक है, और a parameter proportional to distance of of the variable point from the fix point x1 comma y1 क्योंकि हमारा एक ये पॉइंट है ना x1 y1 जहाँ से लाइन पास कर रही है, ठीक है? X1 y1 से किसी पॉइंट का जो ये डिस्टेंस होगा, उसके प्रोपोर्शनल होगा। अब प्रोपोर्शनल अब बोलो सर अभी तो डिस्टेंस बोला था आपने, अब प्रोपोर्शनल क्यों बोल रहे हो? ये तो बात बदल रहे हो आप बार बार ठीक है? तो ऐसी बात नहीं है। वो मैं क्यों बोल रहा हूँ? मैं टेक्निकलिटीज के कारण बोल रहा हूँ। अब देखिए वो टेक्निकलिटीज क्या है। ये देखिए, यहाँ पे ये निकाला था, ये निकाला था। तो ये वाली जो चीज़ निकाली, इसको ऑब्ज़र्व करिए कि अगर मैं यहाँ पे x minus x one का whole square plus y minus y one का होल स्क्वायर करूँ, ये ए पॉइंट जो मैंने x comma Y मानता था, उसको मैं ऐसे मान सकता हूँ। तो अगर ये अगर करूँगा तो ये क्या आएगा? आर स्क्वायर आ जाएगा। ये देखो यहाँ से, ठीक है? तो अगर मैं इसका अंडर रूट ले लूँगा तो ये under root of r square, under root of r square क्या आएगा? That will be mod r, ठीक है? तो ये जो किसका लेंथ है? एपी मतलब mod of r is equal to AP मतलब r can be equal to AP और माइनस एपी इस कारण से हम r को ये नहीं बोलते कि r ही डिस्टेंस है। हम बोलते हैं कि r is proportional to AP length r जो है प्रोपोर्शनल है, ठीक है? अब इसमें क्या होता है कि सेम डिस्टेंस पे दो पॉइंट हो सकते हैं, एक इधर भी और एक इधर भी। तो एक के लिए आर होगा, दूसरे के लिए क्या होगा? माइनस are होगा, ठीक है? अब इससे फ़ायदा क्या होता है? अगर ये चीज़ आपको समझ में आ गई तो इससे फ़ायदा ये हो जाता है कि हम इस प्रोपोर्शनलिटी को यूज़ करके, ठीक है, इस लाइन की इक्वेशन का बहुत गलत फ़ायदा उठा सकते हैं।
अच्छा फ़ायदा उठाने में मज़ा थोड़ी आता है, गलत फ़ायदा उठाने में मज़ा आता है, ठीक है? देखो, यहाँ पे ये पॉइंट था X one Y one let say ये पॉइंट था पी ये हो गया ए ये हो गया बी ये पॉइंट हो गया सी ये हो गया डी और ये हुआ ई। अब मैं यहाँ पे आपको ये इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ कि ये लेंथ ये लेंथ ये लेंथ ये लेंथ ये लेंथ ये लेंथ सारी लेंथ बराबर है। All these lengths are equal ठीक है, समझ में आया? हमने स्टेटमेंट क्या दिया है कि जितनी लेंथ है कौन कौन सी? P A A B B C P D P E और डी ये सारी लेंथ बराबर है। तो देखो, अगर मैंने ए के लिए पैरामीटर are माना और ए का पैरामीटर are तो बताओ डी का पैरामीटर क्या होगा? माइनस are ठीक है? कि जितना डिस्टेंस उधर है, उतना डिस्टेंस इधर है तो माइनस are अच्छा अब बताओ बी का बी का पैरामीटर क्या हो जाएगा? ए का डिस्टेंस पी से जितना है बी का डिस्टेंस उससे दुगना है। तो इसका पैरामीटर are तो इसका पैरामीटर क्या हो गया?
Two R
टू आर सी का पैरामीटर क्या हो गया? थ्री आर ई का पैरामीटर क्या हो गया?
three R
Minus two are तो देख रहे हो, मैंने एक ही पैरामीटर are से पाँच पॉइंट लिख दिए, सिर्फ़ मुझे डिस्टेंस पता था।
minus two R.
अब इससे हुआ क्या कि अगर मैं इन पाँचों पॉइंट को यूज़ करके कोई क्वेश्चन करूँगा तो मेरे लिए वेरिएबल सिर्फ़ एक ही है। मेरे पास एक ही वेरिएबल है आर वो आर मुझे मालूम चल जाए तो मैं पाँचों के पाँचों पॉइंट एक ही झटके में निकाल दूँगा। ठीक है, समझ में आया? तो ये चीज़ करना यहाँ पे आसान हो जाता है। कैलकुलेशन थोड़ी सी हमारे कंफर्ट जोन के बाहर होती है। ये बिल्कुल मैं मानूँगा। आपको शुरू में मतलब बिल्कुल वही फीलिंग आएगी जब मम्मी सब्ज़ी खिलाती वाली बात। ठीक है? लेकिन एक्चुअल में सब्ज़ी खा के थोड़ी ताकत आएगी आएगी, चिंता मत करना उसकी, ठीक है ना? और बीच में अपन चाट मसाला वगैरह भी डाल देंगे। चलो तो अब देखो यहाँ पे इसके यूज़, अब ये वाला पार्ट समझ में आ गया ना कि ये कैसे होगा। अब मान लो अगर मैं, चलो अब आगे हम इसको यूज़ करेंगे, लेकिन प्रोपोर्शनलिटी कैसे यूज़ कर रहे हैं हम लोग, इसको यूज़ कर, बस ये हमें क्या करना है नोन था P A equals to A B equals to B C equals to P D equals to E D ये डिस्टेंस हमें पता थी तो हम लोगों ने इसका यूज़ कर लिया, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसे करते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आएँगे, क्या आएँगे, उन सब की बात अभी हम करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं। लेकिन अभी तक जितनी बताई उसमें मुझे पहले यस नो चाहिए, you have understood each and every part of that thing. सब लोगों को मुझे या तो चैट चैट पे बता दो, आवाज़ से बता दो, समझ में आ गया।
Yes sir.
Okay,
Yes sir.
कौन कौन सी प्रजातियाँ बची हैं?
नंदिनी बेटा समझ में आ गया?
Yes.
Samarth, Saumya,
Yes sir.
Samarth बाबू, अब हमारी यश्री बिटिया कहाँ है? एक तो उसके भाई बहन उसके फ़ोन ले जाके परेशान करते हैं उसे बहुत। यश्री, तू ही पढ़ रही है कि तेरा भाई पढ़ रहा है? अच्छा। यश्री, भाई लेके भाग गया, फ़ोन लग रहा है। चलो तो ये इस तरह से हो गया। अब हम लोग इसमें क्वेश्चंस कैसे आएँगे वो देखते हैं, ठीक है। मान लो अगर मैं तुमसे बोलता हूँ कि टू कॉमा वन से, ठीक है, टू कॉमा वन से थ्री बाय फोर स्लोप की एक लाइन है, तो पहले मुझे उसकी लाइन की इक्वेशन निकालो। Find the equation of that line, parametric form में नहीं, जनरल सिंपल इक्वेशन, ठीक है।
Sir, 4y minus 3x equal to minus 2.
हाँ, y minus one upon x minus two is equals to three by four, तो four y minus four is equals to three x minus six, तो इससे three x minus four y plus two equals to zero, ठीक है। अब मैं बोलूं कि इसे चेंज कर दो parametric form में। अब देखो, अगर मुझे ये डाटा दे रखा है तो parametric form अलग से लिखा हूं, अलग तरह से, लेकिन अगर इक्वेशन मुझे ऐसी दी होती तो parametric form थोड़ा अलग से निकालते, ठीक है ना। तो देखो, अगर मुझे ये दे रखा है तो fix x one y one कौन हो गया, टू वन, तो कोई भी पॉइंट इस लाइन पे मानेंगे टू प्लस are और वन प्लस are, यहाँ पे कॉस थीटा, यहाँ पे साइन थीटा, लेकिन कॉस थीटा साइन थीटा कैसे निकालें, क्योंकि दे तो हमें क्या रखा है, टेन थीटा, स्लोप दे रखा है ना, तो tan theta three by four है। अब tan theta three by four है तो बताओ कॉस थीटा कितना हो जाएगा, four by five, sine theta कितना हो जाएगा, थ्री बाय फाइव हो गया। तो इस कारण से जो हम इस लाइन पे, ये जो लाइन है इस पे कोई पॉइंट मानना है, वो कोई पॉइंट हम लोग क्या मान सकते हैं, two plus four r by five and one plus three r by five. This is the any point. ये इस पे आर की हर वैल्यू के लिए कोई ना कोई पॉइंट मिलेगा जो इस लाइन पे लाई करेगा। मान लो अगर मैंने आर की वैल्यू वन रख दी, आर की वैल्यू वन रख दी तो बताओ पॉइंट क्या हो जाएगा, फोर्टीन बाय फाइव, ठीक है, और क्या हो जाएगा एट बाय फाइव तो fourteen by five comma r eight by five is one of the point अगर मैंने आर की वैल्यू माइनस फाइव रख दी तो देखो क्या हो जाएगा two minus four two minus four हो गया माइनस टू और ये हो जाएगा one minus three minus two तो minus two comma minus two इसको सेटिस्फाई कर रहा है, आप चेक कर लो। मतलब हर एक आर की वैल्यू के लिए आपको एक पॉइंट मिलता जाएगा, ठीक है? हर आर की वैल्यू के लिए एक पॉइंट मिलता जाएगा, जिसके लिए अब वो पॉइंट इस लाइन पे लाई करेगा। तो ऐसे आर की कितनी वैल्यूज़ रख सकते हैं हम लोग? इनफाइनाइट वैल्यूज़ रख सकते हैं। तो हर वैल्यू के लिए एक एक point for every you her point के लिए एक जितने आर आएँगे, उतने पॉइंट आएँगे, ठीक है? इस तरह से कंडीशन ये रहेगी। तो ये इस तरह से हम लोग कर सकते हैं। अच्छा अब जैसे कि दो मिनट। पेज नंबर अठारह पे जाते हैं। डिस्टेंस पर एंगल बाइसेक्टर हो गया। दो मिनट। तो फैमिली ऑफ़ लाइन हो गया। parametric form हाँ ये रहा। ओके। चलो। तो ये इस तरह से मैं ये कंडीशन आ गई और क्या क्या होगा? जैसे अगर मैं आपसे बोलूँ कि ये एक लाइन है, ठीक है? लाइन मैं यही यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है? कौन सी line? Three x minus four y plus two equal zero, ठीक है? अब मुझे क्या करना है, ये एक और या फिर ऐसा करता है कि ये पॉइंट बोला। ये पॉइंट मैंने बोला लेट से कौन सा पॉइंट बोल दूँ? वन कॉमा टू बोल दूँ? वन कॉमा टू हाँ चलेगा। वन कॉमा टू का मुझे डिस्टेंस चाहिए, ठीक है? किससे? ये एक लाइन दे रखी है हमें, x plus two y minus one equal zero. One comma two का मुझे इस लाइन से डिस्टेंस चाहिए। लेकिन नॉर्मली क्वेश्चंस में क्या होता है कि जब भी मैं ऐसा क्वेश्चन बोलूँगा तो इसका मतलब है कि मैं एक ऐसे यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस पूछ रहा हूँ, ठीक है? मतलब यहाँ से सीधे परपेंडिकुलर डाल दो, ये पूछ रहा हूँ। नहीं, मेरा क्वेश्चन इस बार थोड़ा टेढ़ा है। क्वेश्चन ये है कि अगर मैं इस पॉइंट से इस लाइन के पैरेलल चलूं, मतलब ऐसे ये धीरे धीरे ऐसे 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 ऐसे, ऐसे ऐसे पैरेलल चलूं, तो अगर मैं इस पॉइंट से इस लाइन के पैरेलल चलूं तो ये वाला पॉइंट क्या होगा और ये वाली डिस्टेंस क्या होगी। I want the distance of the point from the line x plus 2y minus 1 measured parallel to 3x minus 4y plus 2. ठीक है, what is the question? Find the distance of 1 comma 2 from x plus 2y minus 1 equals to 0 measured parallel to 3x minus 4y plus 2 equals to 0. ये क्वेश्चन है। अब इसके लिए ऐसा, और देखो parametric form के क्वेश्चन का ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि ये सिर्फ पैरामेट्रिक से ही होंगे। आप इस क्वेश्चन को क्या कर सकते थे, देखो ये जो भी लाइन होगी वो इस लाइन के पैरेलल होगी, ठीक है। तो ये जो हमारी रिक्वायर्ड लाइन है इसकी इक्वेशन मैं क्या मान सकता हूँ, थ्री एक पहले मैं आपको विदाउट पैरामेट्रिक करके दिखा रहा हूँ मेथड वन, ठीक है, कि इक्वे अगर मैंने ये वाला पॉइंट P बोला और ये वाला पॉइंट मैं A बोल देता हूँ, तो equation of PA will be 3x minus 4y plus lambda equals to 0. 1 comma 2 से पास कर रहा है तो 3 minus 8 plus lambda equals 0, तो लैम्डा की वैल्यू 5, तो लाइन की इक्वेशन हो गई 3x minus 4y plus 5 equals to 0. ये लाइन की इक्वेशन आ गई। तो ए पॉइंट जो होगा वो इस लाइन का और x plus 2y minus 1 equal 0 इसका इंटरसेक्शन पॉइंट होगा।
Yes sir.
इसका इंटरसेक्शन पॉइंट कैसे निकालेंगे? और ये चीज मैंने अलग से नहीं बताया कि दो लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालते हैं। I think ये सबको पता ही है, linear equation in two variable में करा होगा ना। हाँ, तो आपको सिंपल क्या करना है, x upon कितना हो जाएगा, minus four five two minus one, y upon five minus one three one is equal to z upon three one minus four two. तो x upon चार में दस गए माइनस छः, y upon पाँच तीन आठ हो जाएगा, is equal to z upon छः चार दस हो जाएगा, sorry one not z one.
तो इससे x की वैल्यू आ जाती है minus three by five y की वैल्यू आ जाती है फोर बाय फाइव मतलब जिस पॉइंट की बात कर रहे हैं ए ए के coordinates minus three by five comma four by five आ गया। अब अगर आपको पी ए डिस्टेंस चाहिए तो आप क्या करो? ए पी कौन था? वन कॉमा टू फॉर्मूला लगा दो। One minus three by five ये हो गया एट बाय फाइव का square plus six by five का होल स्क्वायर का under root one by five तो बाहर हो जाएगा under root of sixty four plus thirty six that will give you what answer is two
Yes sir.
समझा?
Yes sir.
सब बच्चों को ये समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
अब देखो, ये अभी हमने क्या करा डिस्टेंस फॉर्मूला से निकाला। आंसर आपको मालूम चल गया। अब मैं आपको ये पैरामेट्रिक से करके दिखाता हूँ, ठीक है? अगर मैं इसे आपको पैरामेट्रिक से दिखाऊँ तो देखो, आप बताइए कि अब आपको ये आसान लगा कि नहीं लगा? मुझे ऐसा लगता है, ठीक है? तो कुछ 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 जगह पे parametric form क्वेश्चन को बहुत आसान कर देता है। हमारी जो लाइन जो हम लाइन की बात कर रहे हैं, कौन सी लाइन? ये लाइन हमने निकाली थी ना। इस लाइन का स्लोप कितना होगा? इस लाइन का स्लोप था थ्री बाय फोर। क्यों? क्योंकि इसका स्लोप थ्री बाय फोर है तो इसका स्लोप भी थ्री बाय फोर होगा। तो एनी पॉइंट मतलब tan theta three by four है। तो इस लाइन पे अगर मैं कोई पॉइंट मानूँगा तो x one x one कौन है? वन। एक्स टू को है वाई टू कौन है? वन। तो one plus r, one plus r cos theta, cos theta हो जाएगा four by five comma two plus r, ये हो जाएगा sine theta three by five. मतलब जो लाइन एपी है उस पर कोई भी पॉइंट को मैं one plus four r by five और two plus three r by five ये मान सकता हूँ, ठीक है। अच्छा, तो कोई ना कोई आर के लिए ये ए, ए पॉइंट को ये मान सकता हूँ, I can assume the point A like this, ठीक है। तो ए को अगर मैं ऐसा मानूँगा तो ए तो लाइन पे लाई कर रहा है ना, ए अगर लाइन पे लाई कर रहा है तो लाइन की इक्वेशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई।
Yes sir.
तो इसका मतलब one plus four r by five plus two y, two y मतलब four plus six r by five, ठीक है, minus one equals to, minus one ही आएगा, क्या आएगा, हाँ minus one equals to zero.
ठीक है? तो इसको जरा देखो क्या हो जाता है, ये हो जाता है four plus ten r by five equals to zero. इससे आर की वैल्यू हमें माइनस टू मिल रही मिल रही है?
Yes sir.
Are की वैल्यू माइनस टू आ गई, अर्थात अब बताओ, जो डिस्टेंस होता था फिक्स पॉइंट से, वो आर होता था कि मॉड are होता था?
Mod r.
Mod are. तो हमारा जो डिस्टेंस होगा P A that will be equal to mod of r which is equal to what two अच्छा आर की वैल्यू अगर मैं माइनस टू यहाँ रख दूँ, आर की वैल्यू माइनस टू यहाँ पे रख दूँ तो देख लो ये माइनस कितना आपका माइनस थ्री बाय फाइव और यहाँ रख दूँ तो टेन फोर बाय फाइव ये पॉइंट भी आ गया ए समझ आया? तो यहाँ कैलकुलेशन थोड़ी सी हमारी कंफर्ट जोन के बाहर है, लेकिन ये जहाँ पे डिस्टेंस निकालना है या जहाँ डिस्टेंस दे रखी है, उस तरह के क्वेश्चंस में ये बहुत काम देता है। ठीक है?
Yes sir.
Sir sir इस वाली स्टेप में क्या किया?
हम्म बोले।
Sir one plus four r by five plus four उसमें क्या किया था?
क्या? आ, कौन सा ये वाला पार्ट?
और सर ये वाली स्टेप.
कौन सा? ओके ये वाला।
Yes sir.
ये हाँ यही वाले पार्ट में बेटा देखो ये क्या थे ये ए के कोऑर्डिनेट्स हैं। और जो लाइन का डिस्टेंस चाहिए था हमको ये लाइन थी। ये पॉइंट था वन कॉमा टू तो वन कॉमा टू से हमने ये लाइन ली थी। तो ये ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स अगर ये हैं तो ये वाली जो लाइन थी x plus two y minus one इसके कोऑर्डिनेट इस लाइन की इक्वेशन को क्या करेंगे? सेटिस्फाई करेंगे ना?
Yes sir.
तो ये देखो, ये हो गया x की जगह इसका x coordinate ये क्या हो गया? Y coordinate का टू टाइम्स हो गया ये माइनस वन इक्वल ज़ीरो
हाँ हाँ समझा।
ठीक है?
Yes sir.
ये कौन गायब हो गया भाई? सोम नंदनी हिताली है। वो यादव जी गायब नहीं, नंदनी तो है। एक और लड़का था, वो गायब हो गया।
क्लियर है सबको यहाँ तक? किसी की कोई क्लास क्लास तो नहीं है?
यस सर
जैसे मैं कर पाँच दस मिनट ऊपर ले रहा हूँ, चार बजे क्लास है तो बताओ।
नहीं है।
अच्छा चलो ठीक है, अभी अपन यहाँ रोकते हैं इसको, ठीक है, मैं यहाँ पर इसको ये रोकता हूँ, ठीक है। आ, अच्छा बच, बच्चों मैं चाह रहा हूँ कि मैं four days a class four days a week class कर दूँ, ठीक है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे का ये प्लान कर रहा हूँ। तो क्या आप लोगों के पास 12 से 4 वाला शेड्यूल जो है, मैं कोई उसमें से एक टाइम फिक्स कर दूँगा, 12 से 4 के बीच में कुछ टाइम फिक्स कर दूँगा, तो क्या वो सब लोगों को कंफर्टेबल है?
हाँ सर।
किसी का कोई क्लास व्लास तो नहीं होता 12 से 4 में?
क्लॉक से कर दीजिए।
हाँ
ट्वेल्व फिफ्टीन तक स्कूल की क्लास रहती है।
ओके ओके ठीक है, तो आफ्टर वन ओ क्लॉक ना,
यस सर
ठीक, तो आफ्टर वन ओ क्लॉक हम लोग उसको वैसा कर लेंगे। तो मैंने कि हम लोग फोर डेज ए वीक करेंगे और लगातार चार दिन रहेगा, इसके फिर होमवर्क रहे, यानी कि आपके असाइनमेंट्स वगैरह भी अब आने लग जाएँगे, ठीक है। मैं आज जाके फ्री हुआ हूँ, मतलब तो मैं देख रहा होगा मेरे चेहरे, मेरा चमका चमका चेहरा दिख रहा होगा, नहीं तो पागलों की तरह भौंक भौंक के पागल हो गया था, पढ़ाने में भी मजा आ रहा है, ठीक है। चलो तो आज के लिए इतना ही, बाकी कल हम लोग फिर हम लोग जब नेक्स्ट टाइम पे मिलेंगे, हो सकता है अपन कल ही मिलें दोबारा, ठीक है। तो कल अपन मिलेंगे तो इसमें आगे के कौन से प्रोफाइल्स होते हैं, क्या होते हैं, बहुत मजेदार और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस इसमें बनते हैं, ठीक है। तो हम लोग उसके बारे में कल बात करेंगे, ओके। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी हम
Yes sir.
yes sir.
मिलते हैं, ओके।
अच्छा।